नमस्कार फ्रेंड, ITI INFO में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड, जैसा कि आप जानते हैं कि इस समय UPPCL के लिए हमारे चैनल पर काफ़ी ज़्यादा जोर दिया जा रहा है और काफ़ी ज़्यादा जो भी अपडेट होते हैं, नई नई अपडेट, सभी अपडेट आपको जानकारी दी जा रही है फ्रेंड हमारे चैनल पे। तो फ्रेंड अभी जो है ये मान के चलिए कि आज मतलब इसके पहले तेईस दस दो हज़ार बीस को, मतलब कल के डेट में एक नोटिस मेरे पास आया है, एक मेरे फ्रेंड मेरे पास भेजा है फ्रेंड, उनको मैं तहे दिल से धन्यवाद देना चाहूँगा फ्रेंड कि उन्होंने मेरे पास ये नोटिस भेजा। तो फ्रेंड आप लोग वीडियो को अंत तक बने रहिएगा, सारी जानकारी आपको मिलेंगी। और फ्रेंड इसमें काफ़ी एक ऐसे भी मतलब कर्मचारी हैं जो घूस लेते हुए भी पकड़े गए हैं, उनका भी नाम इसमें दर्ज है, मतलब काफ़ी ऐसे ऐसे हैं। तो सभी जानकारी आपको मिलती रहेंगी फ्रेंड, बस आप लोग वीडियो को अंत तक बने रहिएगा फ्रेंड। इसमें आप देख सकते हैं बिजली सड़क पानी, ठीक है, लखनऊ द्वारा जो है प्रेषित किया गया है। इसमें देख सकते हैं एक और जहां यूपी सरकार चौबीस घंटे बिजली आपूर्ति देने की बात कर रही है और पूर्वांचल डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी के निजीकरण की चर्चा चल रही है, ऐसे करीब एक करोड़ उपभोक्ता हैं जिन्होंने जिन्होंने कभी बिजली का बिल दिया ही नहीं। यूपी पावर कॉरपोरेशन के आंकड़े बताते हैं कि अड़तीस थर्टी एट परसेंट मतलब प्रतिशत थर्टी एट प्रतिशत नहीं दिया। यह जानकारी UPPCL पावर कॉरपोरेशन लिमिटेड के चेयरमैन और एडिशनल एडिशनल चीफ सेक्रेटरी ऊर्जा अरविंद कुमार ने कई कई ट्वीट के जरिए दी है। इनमें से इनमें उन्होंने बताया कि इनमें उन्होंने बताया कि दो दशमलव तिरासी करोड़ उपभोक्ता उपभोक्ताओं में से एक दशमलव जीरो नौ करोड़ ने, और आगे देखते हैं फ्रेंड, मतलब इतना करोड़ मतलब नहीं दिया। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, इसका कहने मतलब यह है कि मतलब दो दशमलव तिरासी करोड़ उपभोक्ता हैं, ये आप देख सकते हैं, और एक दशमलव नौ करोड़ रुपया मतलब अभी तक जो है इसमें बकाया चल रहा है। तो बिजली बकाया दर आप देख सकते हैं काफी ज्यादा मात्रा में चल रही है, ये भी एक घाटे की बात होती है फ्रेंड। उसके बाद और मेन जो नोटिस बची है उसको मैं बताना चाहूंगा, आप लोग वीडियो को अंत तक बने रहिएगा, सारी जानकारी आपको मिलती रहेंगी, ठीक है। ये फ्रेंड आप देख सकते हैं कि तेईस दस ये नोटिस आप देख सकते हैं, तेईस दस दो हज़ार बीस का नोटिस है, ये आपके सामने दिया गया फ्रेंड, ठीक है। काफ़ी बच्चे ऐसे भी होते हैं, कहते हैं कि सर जो है मतलब ये क्या कहते हैं फर्जी है, तो आप लोग देख सकते हैं डेट इसमें दिया गया है, फर्जी ऐसी कोई बात नहीं। मध्यांचल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड, ठीक है, इस यहाँ पे जो है नोटिस जारी की गई है, प्रेस विज्ञप्ति देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं आपके सामने रखा गया है। आज दिनांक तेईस दस दो हज़ार बीस को अधीक्षण अभियंता विद्युत नगरीय वितरण खंड दशमलेशा लखनऊ के निर्देश में अधिशासी अभियंता विद्युत वितरण खंड बी बी के टी एवं अधिशासी अभियंता विद्युत नगरी परीक्षण खंड दसम श्री राधेश्याम के नेतृत्व में उप निरीक्षक श्री रत्नेश कुमार पांडे प्रभारी प्रवर्तन दल लेशा द्वितीय अपनी टीम एवं उपखंड अधिकारी इंजीनियरिंग कॉलेज एवं अवर अवर अभियंता के साथ संयुक्त होकर अपराह्न मतलब अपराह्न बारह पैंतालीस से शाम साढ़े चार बजे तक Atal Infotech private limited proprietor Mohammad Azam Khan निवासी Atal club you new जिनेसिम क्लब कंपाउंड कुर्सी रोड थाना गुडम्बा लखनऊ के परिसर को चेक कर पाया कि वर्णित परिसर पर घरेलू विद्या में चौबीस दशमलव आठ सौ सत्रह किलोवाट तथा भवन निर्माण हेतु अस्थायी विद्या में छः फरवरी परिसर परिसरों पर कुल संख्या एक लाख का सामान था। रुपया सत्रह सौ मतलब तेईस लाख का निर्धारण तथा अस्थायी विद्या में रुपया डेढ़ लाख सामान शुल्क तथा पाँच दशमलव साठ लाख पाँच दशमलव साठ लाख का निर्धारण सुनिश्चित कर एंटी पावर थेफ्ट थाना हजरतगंज में प्राथमिक दर्ज कराई गई। इनमें से अटल इंफोटेक प्राइवेट लिमिटेड द्वारा रुपए क्या कहते हैं, दो दशमलव दो दशमलव मतलब ढाई लाख रुपए की बात हो रही फ्रेंड, दो दशमलव पाँच लाख का सामान शुल्क जमा कर दिया गया। एवं अधिशासी अधिशासी अभियंता विद्युत वितरण मंडल बीकेटी ने यह भी अवगत कराया कि उपभोक्ता द्वारा निर्धारण धनराशि रुपए बाईस लाख तेईस हजार कल दिनांक चौबीस दस दो हजार बीस को जमा करवाने का आश्वासन दिया गया है। इस कार्यवाही में दोषी पाए गए उपखंड अधिकारी शैलेंद्र कुमार विद्युत वितरण उपखंड जीपीआरए एवं अवर अभियंता जीपीआरए अब अरविंद कुमार यादव का तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया है। तो ये आप देख सकते हैं फ्रेंड किनको किनको निलंबित किया गया है, मतलब इनको जो है इसमें जो है कुछ घूसखोरी भी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में चल रही थी। तो ये बहुत अच्छी बात है फ्रेंड, ये बहुत सराहनीय काम है कि मतलब अब इसमें कार्रवाई भी बहुत अच्छे मात्रा में हो रही है फ्रेंड। ये आप देख सकते हैं, इसमें कहने की बात नहीं, ये मतलब आप देख सकते हैं कि कल के डेट का इसका मैं आप दिया गया है। और उसके बाद फ्रेंड और आज जो है चौबीस तारीख है, तो आज ये पैसा वैसा जो भी है ये सब जमा कराने की बात भी हुई है, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं फ्रेंड, जो भी हमारे चैनल पे जानकारी होती है एक ऑथेंटिक जानकारी होती है, सही जानकारी होती है, कोई फर्जी काम नहीं होता फ्रेंड। मैं आप लोग के भविष्य के साथ कभी खिलवाड़ नहीं करूंगा, ये आप जान सकते हैं फ्रेंड। जो मेरे चैनल पे पहले से बने हुए हैं वो जान रहे हैं कि मैं कभी किसी को गलत इन्फॉर्मेशन नहीं देता हूं। जो नए हैं उनको मैं बताना चाहूँगा फ्रेंड कि आप लोग भी मेरे साथ ऐसे जुड़िए कि एक भरोसे की बात हो फ्रेंड, इसमें कोई ऐसा नहीं कि फर्जी मैं बात करूंगा आपकी भविष्य के साथ खिलवाड़ करूंगा, ऐसा भी कुछ नहीं फ्रेंड।
आप लोग के लिए कोई भी छोटी बड़ी अपडेट होती है तो मैं तुरंत देता हूं। और चैनल पर नए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, लाइक करना मत भूलिएगा। फ्रेंड, आप लोग के लिए मेरे चैनल पर काफ़ी ज़्यादा फीटर, टर्नर, वेल्डर मशीन के जो बच्चे हैं उनके लिए मटेरियल भी अवेलेबल है। अगर आप लोग नहीं देखें तो आप लोग ITI INFO जाएँ, वहाँ पर प्ले लिस्ट चेक करें। प्ले लिस्ट में जाके बोरिंग टेक्नीशियन, DMRC, LMRC या ऑल टेक्निकल, यूपी आर्मिनल सभी के लिए मैंने काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे मटेरियल उपलब्ध कराई है, काफ़ी वीडियो वहाँ पे हैं, आप लोग जाके वहाँ से देख सकते हैं और अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। और आने वाले दिनों में मैं आप लोग के लिए लाइव क्लास भी स्टार्ट कर दूंगा फ्रेंड। तब तक के लिए आप सभी से फ्रेंड नमस्कार फ्रेंड।